तो दोस्तों, Indian Navy के पहला indigenous aircraft carrier INS Vikrant के लिए नेवी के द्वारा carrier borne multi role fighter aircraft खरीदने का तैयारी किया जा रहा है। ऐसे में अब खबर यह है कि अमेरिकी कंपनी Boeing इस टेंडर को जीतने को लेके काफी अधिक कॉन्फिडेंट है। हाल ही में यूरेशियन टाइम्स के एक रिपोर्ट में बताया गया है कि Boeing इस टेंडर को लेके इतना कॉन्फिडेंट है कि Boeing आसानी से राफेल को एज ए कॉम्पिटिटर हरा सकता है। तो दोस्तों, इंडिया के तरफ से carrier borne multi role fighter aircraft को खरीदने का इरादा 2017 में दिखाया गया। तब के रिपोर्ट के मुताबिक नेवी के आवश्यकताओं को देखते हुए खास करके नेवी के पहला indigenous aircraft कैरियर के एयर विंग को बनाने के लिए नेवी द्वारा सत्तावन carrier borne multi role fighter aircraft खरीदे जाने का इरादा बनाया गया। और दोस्तों, इस इरादे के तहत इंडिया के द्वारा जब टेंडर फ्लोट किया गया तो इसमें टोटल चार प्रमुख दावेदार थे, जिनमें सबसे आगे Dassault एविएशन के राफेल के नेवल वेरिएंट और Boeing के fa 18 super hornet. देखे तो चौबीस सौ करोड़ रुपया का इस डील को हासिल करने का प्रमुख दावेदार ये दोनों ही एयरक्राफ्ट है और एक तरीके से देखे तो चार में से इन दोनों एयरक्राफ्टों का ही एक दूसरे का सामना है। बाकी के जो कंटेंडर थे उसमें स्वीडन के SAAB ग्रुप के सी ग्राइपिन और रशिया के Rosoboronexport के तरफ से भारत को ऑफर किया गया मिग 29 था। दोस्तों, basically MiG 29 Indian navy already इस्तेमाल कर रहा है, तो शायद इसी वजह से Indian Navy इन एयरक्राफ्टों को परचेज नहीं करना चाहता है, जबकि हाल ही में एयरक्राफ्टों के कुछ क्रैश भी एयरक्राफ्टों के ऊपर सवाल उठा चुका है। जबकि सी ग्राइपिन एक सिंगल इंजन फाइटर एयरक्राफ्ट है और अब तक ये ऑपरेशनल भी नहीं है और इसी वजह से शायद इन दोनों एयरक्राफ्ट को प्रतियोगिता से बाहर ही सोचा जा रहा है। पर दोस्तों, जो दोनों एयरक्राफ्ट एक दूसरे के सामने है, मतलब टेंडर को हासिल करने के लिए जो लड़ाई लड़ रहा है, उन दोनों एयरक्राफ्टों में ही कुछ मुश्किलें हैं जिसे सॉल्व करना आवश्यक है। खास करके अगर fa 18 super hornet और राफेल के कैरियर बेस्ड फाइटर एयरक्राफ्ट दोनों को ही देखा जाए तो आपको पता चलेगा कि दोनों एयरक्राफ्ट ही कैटापुल्ट लॉन्चिंग से लैस एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर इस्तेमाल होता है, जबकि इंडिया के जो पहला indigenous aircraft carrier INS Vikrant है वो स्की जंप से लैस होगा। ऐसे में Dassault एविएशन का कहना है कि उनके एयरक्राफ्ट बिना किसी मॉडिफिकेशन के इंडिया के स्की जंप वाला एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर से आसानी से इस्तेमाल हो सकता है, जबकि Boeing को मॉडिफिकेशन का आवश्यकता है और Boeing द्वारा भी स्की जंप के ऊपर से ऑपरेट होने का डेमोन्स्ट्रेशन भी 2020 में दिया गया था, जब land based ski jump ramp के ऊपर से एयरक्राफ्ट ने सक्सेसफुल टेक ऑफ भी किया था। दोस्तों, Boeing की तरफ से भारत को जिन फाइटर एयरक्राफ्टों का ऑफर किया जा रहा है वो असल में twin engine multi role fighter aircraft है और ये एफ एटीन के सबसे आधुनिक वर्जन है। अमेरिकी नेवी का ये सबसे अधिक इस्तेमाल होने वाला फाइटर एयरक्राफ्ट है। इवन अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियरों के भी ये बैकबोन है। ये जो एयरक्राफ्ट है ये करीबन 1190 माइल पर आवर के रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है और इसमें M nine Sidewinder, M seven Sparrow और एम वन ट्वेंटी एमरैम जैसे मिसाइलों का इस्तेमाल होता है। Boeing कंपनी की तरफ से इंडिया के टेंडर को हासिल करने के लिए एरो इंडिया 2021 मतलब इस साल फरवरी महीने में बेंगलुरु में आयोजित एग्जीबिशन में भी लाया गया था।
Boeing के बयान के मुताबिक जो सुपर हॉर्नेट है ये Indian Navy के लिए एक यूनिक फाइटर एयरक्राफ्ट बनेगा और Indian Navy के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए ये कैरियर के साथ ट्विन सीटेड वेरिएंट में भी ऑपरेट हो सकेगा। मतलब ये एयरक्राफ्ट Indian Navy के ऑपरेशनल कैपेबिलिटी को काफी फ्लेक्सिबल भी बना सकेगा। इवन दोस्तों अमेरिकी फाइटर एयरक्राफ्टों को कैरियर के ऊपर से ऑपरेट होने का काफी अधिक एक्सपीरियंस भी है और अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर और उसमें fa 18 super hornet कई सालों से इंडो पैसिफिक में भी ऑपरेट हो रहा है और इसी वजह से Boeing F A eighteen super hornet को इंडो पैसिफिक के अंदर Indian Navy के ताकत को मजबूत करने का एक जरिए के रूप में भी देखा जा रहा है। एयरक्राफ्टों के बारे में जानकारी देते हुए Boeing के अधिकारियों के द्वारा ये भी बताया गया कि ये जो सुपर हॉर्नेट एयरक्राफ्ट है ये काफी कम कीमत में पर आवर ऑपरेट हो सकता है, मतलब इसके ऑपरेशनल कॉस्ट भी काफी कम है और ये एयरक्राफ्ट दस हजार घंटा तक इस्तेमाल हो सकता है। जबकि उनका ये भी कहना है कि एयरक्राफ्ट में दुनिया का ताकतवर तरीन इंजनों में से एक का इस्तेमाल किया गया है जिसे G E four one four engine भी कहा जाता है, जो कि राफेल में इस्तेमाल होने वाले इंजनों की तुलना में अधिक ताकतवर है। इस वजह से कैरियर बेस्ड फाइटर एयरक्राफ्टों को भी काफी अधिक मदद मिलेगा। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो Indian Navy के द्वारा हाल ही में Boeing से एक बहुत ही ताकतवर हथियार को परचेज किया गया है जिसे हम P eight I maritime surveillance aircraft के नाम से भी जानते हैं और कुछ सालों के इस्तेमाल के बाद ही P eight I Indian navy के एक महत्वपूर्ण एसेट के रूप में भी परिवर्तित हो गया है। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो क्वाड के ऑलरेडी दो देशों के द्वारा पी एट आई का भी इस्तेमाल किया जा रहा है और Boeing के fa 18 super hornet भी क्वाड के ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका जैसे देश के द्वारा इस्तेमाल हो रहा है। ऐसे में fa 18 और पी एट आई दोनों ही एक ही कंपनी के निर्मित होने के साथ साथ क्वाड के दो देश के द्वारा इसका इस्तेमाल करना भारत के लिए महत्वपूर्ण हो सकता है, क्योंकि ऐसे में एयरक्राफ्टों की इंटरऑपरेटेबिलिटी और अपने एलाई देशों के साथ एकत्रित ऑपरेट होने का क्षमता भी बढ़ जाता है। जबकि राफेल एयरक्राफ्टों को लेके भी एक्सपर्टों का मानना है कि ये aircraft Boeing F A eighteen super hornet को एक मामले में पीछे छोड़ता है और वो है इन एयरक्राफ्टों को ऑलरेडी इंडिया द्वारा इस्तेमाल करना। इंडियन एयरफोर्स के लिए ऑलरेडी 36 राफेल एयरक्राफ्टों को खरीदा गया है जिनका डिलीवरी ऑलरेडी शुरू हो चुका है। दोस्तों माना जा रहा है कि इस साल के अंत तक 35 और अगले साल के जनवरी महीने तक 36 के 36 Rafale aircraft Indian air force को मिल जाएगा, जबकि इंडिया के द्वारा राफेल एयरक्राफ्ट इस्तेमाल करना ही carrier borne multi role fighter aircraft के टेंडर में राफेल के बढ़ोतरी का एकमात्र कारण नहीं, बल्कि एक्सपर्टों का मानना है कि इन एयरक्राफ्टों के सिंगल सीटर वर्जन के साथ साथ twin seater version already available है, जबकि राफेल एम मतलब इसके कैरियर बेस्ड जो वर्जन है उसका एयरफ्रेम को भी Dassault एविएशन की तरफ से मजबूत बनाया गया है। साथ में इसके नाक के आकार को भी लंबा किया गया। एयरक्राफ्ट के दोनों इंजनों के बीच में एक टेल हुक लगाया गया है ताकि ये एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर आसानी से लैंड कर सके। दूसरी तरफ राफेल एयरक्राफ्ट में Spectra internal electronic warfare system का इस्तेमाल किया गया है, जिसे दुनिया के सबसे बेहतरीन इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम का भी दर्जा मिला हुआ है, जो एक तरीके से एयरक्राफ्ट को ग्राउंड बेस और एयरवेस थ्रेट से काफी हद तक प्रोटेक्ट करता है और ऐसा क्षमता fa 18 super hornet के पास नहीं है। दोस्तों इंडियन एयरफोर्स के पास ऑलरेडी राफेल होना Boeing fa 18 के लिए सबसे बड़ा चुनौती है, क्योंकि ऐसे में इंडिया को एडिशनल इंफ्रास्ट्रक्चर या फिर मेंटेनेंस के फैसिलिटीज का आवश्यकता नहीं पड़ेगा। मतलब इंडियन एयरफोर्स के मेंटेनेंस फैसिलिटी के द्वारा ही Navy के राफेल एयरक्राफ्टों को मेंटेन किया जा सकेगा। ऊपर से Dassault एविएशन और इंडिया के रिलायंस कंपनी के बीच में भी समझौता है, जिसके तहत नागपुर में एक Dassault का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट निर्माण किया गया है और ये भी एक तरीके से Dassault एविएशन को इंडिया के टेंडर जीतने में बढ़ोतरी दिलाएगा। दोस्तों अब चलिए जानते हैं Indian Navy के करंट कैरियर बेस फ्लीट के बारे में। Indian Navy के द्वारा total two squadron MiG twenty nine K twin engine supersonic carrier base एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जाता है, जो Indian Navy के INS Vikramaditya aircraft carrier के ऊपर इस्तेमाल होता है और ये एयरक्राफ्ट इंडिया को 2011 से मिलना शुरू हुआ। एयरक्राफ्टों को इंप्रूव करने के बाद अगर इसका टोटल स्ट्रेंथ को देखा जाए तो Navy के पास फिलहाल ऐसा 45 एयरक्राफ्ट है, जबकि 2021 के एयर शो के दरमियान मतलब एरो इंडिया 2021 के दरमियान रशिया के Russian Federal Service for Military Technical Corporation के डिप्यूटी हेड व्लादिमीर डोजरोव की तरफ से जानकारी दिया गया था कि रशिया Indian Navy की आवश्यकताओं को देखते हुए एडिशनल मिग 29 के और के फाइटर को प्रोवाइड कर सकता है। जबकि दोस्तों इंडिया का जो पहला एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब INS Vikrant को देखा जाए तो ये तैयार हो चुका है और आने वाले साल में ये Indian Navy में ऑपरेशनली शामिल भी हो जाएगा। और अगर इंडिया की तरफ से अभी से भी कैरियर बेस्ड फाइटर एयरक्राफ्ट को खरीदने का प्रोसेस को तेज गति से आगे बढ़ाया जाता है तो एयरक्राफ्ट कैरियर के कमीशन के टाइम में इंडिया को ऐसे नए कैरियर बेस्ड फाइटर एयरक्राफ्ट मिलना पॉसिबल नहीं है। इवन अगर देखा जाए तो इस मुश्किल को सॉल्व करने के लिए 2019 में Navy के चीफ एडमिरल करमबीर सिंह की तरफ से जानकारी दिया गया था कि पहला एयरक्राफ्ट कैरियर मतलब INS Vikrant भी मिग 29 के एयरक्राफ्टों को ही कैरी करेगा। दोस्तों वैसे तो मिग 29 एयरक्राफ्टों को एक बेहतरीन एयरक्राफ्ट के रूप में देखा जाता है, लेकिन हाल ही के सालों में कुछ क्रैशों के बाद इन एयरक्राफ्टों को लेके सवाल उठना शुरू हुआ है और खाली फाइटर एयरक्राफ्टों को विदेशों से खरीद के इंडिया के द्वारा अपने Navy के आवश्यकताओं को पूरा नहीं किया जाएगा, बल्कि मिग 29 जैसे एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने के लिए इंडिया अपना खुद का प्रोजेक्ट को भी रन कर रहा है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और डीआरडीओ के एरोनॉटिकल डिजाइन एजेंसी मतलब एडीए के द्वारा कैरियर बेस्ड आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों का निर्माण किया जा रहा है, जो Indian Navy के मिग 29 एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करेगा। इवन दोस्तों माना जा रहा है कि 2034 से मिग 29 एयरक्राफ्टों को रिप्लेस भी करना शुरू किया जाएगा, जबकि इससे पहले ही Indian Navy के ये कैरियर बेस्ड फाइटर एयरक्राफ्टों को ऑपरेशनलाइज करने का भी इरादा रखा जा रहा है। दोस्तों Indian Navy के कैरियर बेस्ड फाइटर एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट को देखा जाए तो सबसे पहले Navy के द्वारा तेजस एयरक्राफ्ट के नेवल वर्जन को तैयार करने का इरादा रखा गया था, जबकि यह सक्सेसफुली बनके तैयार भी है, लेकिन Navy के द्वारा अपनी आवश्यकताओं को देखते हुए सिंगल इंजन फाइटर की जगह में ट्विन इंजन फाइटरों को बेड़े में शामिल करने का इरादा बनाया गया है। और इस इरादे को देखते हुए ही तेजस एयरक्राफ्ट के एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करते हुए twin engine deck based fighter aircraft का निर्माण किया जा रहा है। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इन एयरक्राफ्टों के लिए कई तरीके के कंपोनेंटों का डेवलपमेंट ऑलरेडी किया जा चुका है, जिनका इस्तेमाल तेजस एयरक्राफ्ट के कैरियर बेस्ड वर्जन के प्रोटोटाइपों में किया गया था। इवन तेजस के इन नेवल प्रोटोटाइपों को सक्सेसफुली INS Vikramaditya के ऊपर लैंड करा के और उसके बाद उससे टेक ऑफ करा के इंडिया के द्वारा कैरियर बेस्ड फाइटर एयरक्राफ्टों को डेवलप करने का एक अचीवमेंट हासिल किया गया, जो एक तरीके से twin engine deck based fighter एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट को तो आसान करेगा ही, साथ में इसे और तेज गति देगा। नया एयरक्राफ्टों को लेकर बताया जा रहा है कि ये Indian Navy के हर तरीके के आवश्यकताओं को पूरा कर सकेगा, जिनमें कॉम्बैट पेट्रोलिंग से शुरू करके interception, ground attack, maritime strike, reconnaissance, electronic warfare और बॉडी टू बॉडी रिफ्यूल भी शामिल है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।